सिल्कियारा टरनल में फस 41 मजदुरों के लिए आज पंदरवाद दिन शुरू हो गया है अब मानवल ड्रिलिंग को ही ऑप्शन माना जा रहा है लेकिन साथ ही साथ वर्टिकल ड्रिलिंग पर भी पूरा जोर है मानवल ड्रिलिंग के लिए आर्मी को इंवाल्व कर लिया गया है जो आप देख भी सकते हैं कि आर्मी के ट्रक्स आपको नज़र आ रहे हैं मडरास सेपर जो रज्जमिंट यहाँ पर है वो इस काम में लग रही है और मानवल ड्रिलिंग में सिविलियंस के साथ मिलकर जो की 20 लोगों की टीम है जो कि एक्सपटाइज करती है ऐसे ड्रिलिंग्स को लेकर वो तमाम लोग जो है वो ड्रिलिंग करेंगे या आर्मी का फोटन फिलाला आप देख रहे हैं और यहां पर आप जो आर्मी के आक्टिवनस है वो बहुत जादा बढ़ गई है लेकिन इस पूरे रेस्क्यू ऑपरे पर परेशन पर पड़ेगा फिलाल आप देख रहे हैं कि एक तरफ बादल बिलकुल नज़र नहीं आ रहे हैं आसमान साफ नजर आ रहा है लेकिन बूसरी तरफ अगर देखेंगे तो हलके हलके बादल जो है वो ऊपर की तरह आ रहे हैं यानि कि आज कल और परसो बादल बन पूरी तरीके से बंद हो जाएगा और क्योंकि डूलिंग करने के दौरान पानी अंदर ना जाए पानी सीपे ना तो वो उसका बहुत ध्यान रखना होता है ऐसे में बारिश होगी तो उपर का ऑप्शन पूरी तरीके से बंद हो जाएगा हाना कि माना यहीं जा रहा है जो सिल्क एरा टनल के मुहाने से ऑपरेशन चल रहा है उसका कोई असर नहीं पड़ेगा यानि कि मान्वल ड्रिलिंग जो होती रहेगी पर उपर जो ऑपरेशन व प्रभावित होंगे लेकिन मान्वल ड्रिलिंग वाला जो मैथड है वो प्रभावित नहीं होगा ऐसे में पाँच ऑप्शन मैसे तीन ऑप्शन बारिश के चलते प्रभावित होंगे बंद तक हो सकते हैं ऐसे में जो लोग अलडेड़े यहां पर 15 दिनों से फसे में हैं उ पुम्रों बसन असीर सिर्के साथ प्रियांगा खांटवा न्यूस एटिन इंडिया उत्तरकाशी